तो भाई Realme का 11X हमारे पास आ चुका है, जो कि एक बजट सेगमेंट फ़ोन है। और आज हम लोग टेस्ट आउट करने वाले हैं इसकी photos, videos, design, display, speaker, brightness सब कुछ टेस्ट आउट करेंगे। पर फिलहाल वीडियो टेस्ट से शुरू करते हैं। तो भाई वीडियो की बात करते हैं, यहाँ पे 1080p 30 FPS में रिकॉर्डिंग मिलती है फ्रंट कैमरा से। स्टेबलाइजेशन का यहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं है, पर आप कलर्स चेकआउट करो, मेरे स्किन टोन्स के कैसे लग रहे हैं, पीछे के ग्रीन्स कैसे लग रहे हैं और रेड कलर कैसा लग रहा है यहाँ पे स्लाइड का। थोड़ी सी वॉकिंग भी कर लेता हूँ मैं उल्टी डायरेक्शन में। आप लोग स्टेबलाइजेशन का आइडिया लगाओ कि कैसी स्टेबलाइजेशन रहती है, क्योंकि यार इसके फ्रंट कैमरा के अंदर तो एटलीस्ट हमें स्टेबलाइजेशन देखने को नहीं मिलता। थोड़ी सी आगे को वॉक करके दिखाता हूँ और थोड़ी सी रनिंग भी कर लेता हूँ मैं, तो आपको आइडिया लग जाएगा कि स्टेबलाइजेशन यहाँ पे कैसा मिलता है हमें इसके फ्रंट कैमरा से। तो भाई अब बात करते हैं मेन लेंस की। तो रेयर कैमरा से भी आपको 1080p 30 FPS में वीडियो कैप्चर करने को मिलती है। यहाँ पे इतादोरी के बाल आप चेकआउट कर सकते हो, हल्के से ओवर एक्सपोज हो रहे हैं, but colour pink colour check करो आप बालों का, और पीछे के ग्रीन्स कैसे आ रहे हैं, एंड इस वॉल का रेड कलर। छोटा सा हम लोग ऑटो फोकस टेस्ट भी कर लेते हैं। अभी सब्जेक्ट फोकस में एकदम, अब मैं सब्जेक्ट को सीन से हटा देता हूँ और वापस लेकर आता हूँ। तो ऑटो फोकस तो यार यहाँ पे काफ़ी कमाल का है, बट अब एक छोटा सा स्टेबलाइजेशन चेक भी कर लेते हैं, क्योंकि भाई रेयर कैमरा में हमें स्टेबलाइजेशन देखने को नहीं मिलता अनफॉर्चुनेटली, फ्रंट और रेयर दोनों में नहीं है। पर वीडियो कैसी आ रही है, कलर्स कैसे आ रहे हैं जब मैं नॉर्मल वॉकिंग कर रहा हूँ। और अब थोड़ी सी रनिंग भी करके दिखा देता हूँ मैं आपको कि फ़ोन का स्टेबलाइजेशन कैसा है। तो भाई कैसा लगा आपको स्टेबलाइजेशन मेरे को कमेंट्स में बताना। बाकी भाई एक तगड़ी चीज़ इसमें ये है कि आपको टू एक्स जूम मिल जाता है और टू एक्स जूम में आपकी वीडियो कुछ ऐसी लगती है। बस भाई स्टेबलाइजेशन यहाँ पे थोड़ा सा मिसिंग है, अगर स्टेबलाइजेशन और होता तो यहाँ पे मज़ा आ जाता फुटेज देखने में। बट कलर्स यहाँ पे अभी के हिसाब से फ़ोन में तो काफ़ी प्यारे निकल कर आ रहे हैं, प्लीजिंग टू आइज निकल कर आ रहे हैं। पर भाई ये तो वीडियोज़ का सीन था, फोटोज़ भी टेस्ट आउट करते हैं कि कैसे निकल कर आती है Realme 11X की। तो भाई सेल्फीज के कलर्स यहाँ पे अच्छे निकल कर आते हैं। अब ये रियल टू लाइफ तो नहीं है, बट प्राइस के हिसाब से डिसेंट है यहाँ पे कलर्स। एक चीज बस मेरे को यहाँ पे लगी कि ओवर शार्पनिंग देखने को मिलती है, जैसे मेरे बालों में, दाढ़ी मूछ में और पसीने में भी। उसके बाद भाई मैंने पोर्ट्रेट मोड ट्राई किया तो यहाँ पे भी थोड़ी सी शार्पनिंग हमें देखने को मिली ज्यादा, पर ओवरऑल पिक्चर के कलर्स काफी सही निकल कर आ रहे थे। अब ये एग्जैक्टली ट्रू टू लाइफ तो नहीं है, पर कोई भी हमें ओवर सैचुरेशन या ओवर ब्लोन कलर्स यहाँ पे देखने को नहीं मिलते। बाकी ब्लर की बात करें तो यहाँ पे इसने मेरे बालों को अच्छे से डिटेक्ट किया है, जो कि काफी डिटेल्ड है, पर यार हल्का सा फिसल गया है जब बात आती है मेरी उंगलियों की, वहां पे कटआउट जो है वो इतना स्मूथ नहीं है। पर भाई जैसे ही मैं नॉर्मल लाइटिंग कंडीशन में गया तो एकदम क्रिस्प इमेज इसने निकाल कर दी। इवन कलर्स यहाँ पे काफी क्लोज टू रियल लग रहे हैं। बस यार वही सीन है, पोर्ट्रेट मोड में एज डिटेक्शन हल्का सा एवरेज यहाँ पे मैं बोलूंगा, क्योंकि आप देखोगे बॉक्स का भी कटआउट इतना स्मूथ नहीं है।
बट एनीवे anyway, एक चीज़ जो मेरे को बढ़िया लगी वो था स्काई रिटेंशन जब मैं अगेंस्ट द लाइट खड़ा हुआ था मतलब पीछे से लाइट आ रही थी आसमान से तो इसने आसमान के कलर को रिटेन कर लिया। ब्लू काफ़ी अच्छे से दिख रहा होगा आपको। एंड इवन पोर्ट्रेट मोड में भी ये स्काई को रिटेन कर लेता है अच्छे से ब्लू कलर को। अब भाई सुनने में आपको ये छोटी बात लग रही होगी बट मोस्टली इस सेगमेंट के फोन्स चौदह से पंद्रह हज़ार के फोन्स में स्काई पूरा ब्लो आउट हो जाता है। बट यहाँ पे इसने रिटेन कर लिया है जो कि भाई एक प्लस पॉइंट है। कोई भी ओवर शार्पनिंग या फिर ओवर सैचुरेशन आपको नज़र नहीं आएँगी। वेल बैलेंस्ड है यहाँ पे कलर्स ऑल्दो टू एक्स में मेरे को ऐसा कुछ खास मसाला नज़र नहीं आया एटलीस्ट फ़ोटोज़ के मामले में। यहाँ पे आप इतादोरी के बाल भी देख सकते हो, थोड़े से ओवर एक्सपोज हो गए हैं। एटलीस्ट कलर्स के मामले में मैं बोलूँगा जो मेन लेंस है वो हीरो लेंस है, उससे कलर्स काफ़ी सही निकल कर आते हैं। चाहे आप कोई सीन शूट कर रहे हो या फिर फूल पत्ती। और भाई फूल पत्ती की बात कर ही रहे हैं तो यहाँ पे आप इस इमेज में देख सकते हो कोई भी कलर्स फैले वैसे नहीं लग रहे, चाहे वो पिंक कलर हो या फिर पत्तियों का ग्रीन कलर। बहुत ही बैलेंस्ड सा मिक्स यहाँ पे हमें देखने को मिलता है। और शार्पनेस के लिए आप ये वाली पिक्चर चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पे मैंने फूलों पर फोकस रखा था तो पीछे आप देख सकते हो फूल फोकस में है और पत्तियाँ बिल्कुल ब्लर हो रखी हैं। इवन जो उसके और टू एक्स टेस्ट आउट करने के लिए मैंने आगे वाले पार्ट पे फोकस किया है। शार्पनेस वगैरह आप चेकआउट करो और मेरे को बताओ कॉमेंट्स में कि कैसी लग रही है टू एक्स लेंस की आप लोगों को। और फाइनली भाई जो इसका 64 मेगापिक्सल मोड है, उसमें डिटेलिंग काफ़ी ज़्यादा शार्प है। अब इमेज साइज़ तो बड़ा आता ही है, पर इमेज डिटेल्ड भी आती है। मैं आपको जूम इन करके दिखाता हूँ और आप खुद चेकआउट कर सकते हो कि 64 मेगापिक्सल कितना ज़्यादा डिटेल्ड है।
तो भाई फोटोज़ का सीन आपने चेकआउट कर लिया, अब बात करते हैं इसके डिज़ाइन और डिस्प्ले की।
तो यार जो कलर वेरिएंट मेरे पास है, इसका नाम है पर्पल डॉन एकदम शिमर वाली बैक है इसकी रिफ्लेक्टिव सी। ग्लास टाइप ये दिखने में फील देता है बट बिल्ड क्वालिटी इसकी प्लास्टिक की है। बाकी कैमरा रिंग यहाँ पे थोड़ी इंटरेस्टिंग सी रखी गई है, जैसे फोकस रिंग होता है ना कैमरा में, वैसे ही इसके कैमरा के आउटर एज पे यहाँ पे आपको हल्की सी लाइंस दे रखी है। बाकी पोर्ट्स और बटन्स की बात करें तो वॉल्यूम रॉकर्स दे रखे लेफ़्ट साइड पे, उसके जस्ट नीचे फिंगरप्रिंट स्कैनर है और नीचे वाली साइड 3.5 पॉइंट mm जैक एक माइक्रोफोन का पोर्ट है यूएसबी टाइप सी पोर्ट है और मोनो स्पीकर्स हैं यहाँ पे। बाकी राइट साइड पे क्लीन फिनिश और सिम इजेक्टर ट्रे है आपके पास, जिसमें आपको डुअल सिम ऑप्शन मिलता है और साथ ही में मेमोरी कार्ड भी इंसर्ट कर सकते हो आप स्टोरेज एक्सपैंड करने के लिए। एंड फाइनली ऊपर वाली साइड पे secondary mic for noise cancellation अब डिस्प्ले यहाँ पे 120 हर्ट्ज है 6.72 इंच साइज़ का, जो कि एक एलसीडी पैनल है। Normal day to day usage में काफ़ी स्मूथ लगा है, कोई लैग या जिटर मेरे को नज़र नहीं आया। बाकी ब्राइटनेस की बात करें तो ये एवरेज कर रहा था 500 निट्स पे, जो बहुत ज़्यादा ब्राइट भी नहीं है और बहुत कम ब्राइट भी नहीं है। इंडोर आउटडोर दोनों टाइप के यूजेज में आपको स्क्रीन डेफिनेटली आराम से दिख जाएगा, विजिबल रहेगा क्या चल रहा है स्क्रीन पे आपके। ऑल यार यहाँ पे रियलमी ब्राइटनेस थोड़ी सी ज़्यादा रख सकता था, क्योंकि यहाँ पे बेजल्स भी थोड़े से मोटे दिख रहे हैं मेरे को।
तो ब्राइटनेस हमने टेस्ट आउट कर ली, अब चलते हैं स्पीकर टेस्ट पर।
तो यार यहाँ पे साउंड तो काफ़ी लाउड है, पर मोनो सेटअप मिलता है हमें यहाँ पे स्पीकर्स का, स्टीरियो नहीं है। अब यहाँ पे मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस में टॉप नॉच तो नहीं बोल पाऊंगा। तो यार वही चीज़ है कि यहाँ पे मोनो स्पीकर्स लाउड तो हैं काफ़ी, पर मुझे पर्सनली स्टीरियो स्पीकर सेटअप ज़्यादा पसंद आता है, एटलीस्ट मल्टीमीडिया कंजम्पशन के लिए।
अब भाई गेमिंग भी मैंने Realme 11x पे करी थी दो घंटे के लिए। BGMI और कॉल ऑफ ड्यूटी दोनों ही गेम्स खेले थे। जायरोस्कोप कैसा है और overall gaming experience frame rate कैसे रहते हैं उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ।
तो यार BGMI में यहाँ पे HD और हाई का ऑप्शन अवेलेबल है, पर मैंने स्मूथ और अल्ट्रा पर गेमिंग करी और मेरे एक घंटे के गेमिंग सेशन में फ्रेम रेट्स 36 से 40 FPS के बीच में थे, जो इसका चिपसेट सपोर्ट करता है। एंड ओवरऑल ऐसे कोई मेजर हीटिंग इश्यूज देखने को नहीं मिले। बाकी भाई कॉल ऑफ ड्यूटी में मीडियम और हाई अवेलेबल था, पर मैंने लो और हाई सेटिंग्स पे खेला, मतलब लो ग्राफिक्स और हाई फ्रेम रेट। और यार गेम चालू करते ही मैंने सबसे पहली चीज नोटिस करी इसका जायरोस्कोप, जो कि थोड़ा सा वियर्ड एक्ट कर रहा था, लेटेंसी बहुत ज्यादा थी, तो मैं शॉट्स एक्यूरेटली नहीं मार पा रहा था। अब वैसे ये कोई मेजर दिक्कत वाली बात नहीं है, अगर आप जायरोस्कोप के बिना खेलते हो एक से डेढ़ घंटे की गेमिंग में आपको कोई इतनी दिक्कत नहीं आने वाली। कैजुअल गेमिंग आप इस डिवाइस पे बड़े आराम से कर सकते हो। कॉल ऑफ ड्यूटी में भाई मेरे को फ्रेम रेट्स 38 से 40 FPS के बीच में मिले।
अब यार हैप्टिक्स और टाइपिंग एक्सपीरियंस भी चेकआउट करते हैं Realme 11x का।
तो यार टाइप करते वक्त मुझे पर्सनली कीबोर्ड के जो हैप्टिक्स हैं वो काफ़ी सॉफ्ट लगे, ऑल्दो इसमें दो मोड्स दे रखे हैं, क्रिस्प और जेंटल, उनमें आप स्विच कर सकते हो। बट जो मोटर है यहाँ पे वो असली काम तब करती है जब आपको ऐप्स के बीच में स्विच करना हो, तब तो अच्छे से आते हैं हैप्टिक्स, बट कीबोर्ड टाइपिंग के वक्त यार थोड़े मेरे को पर्सनली सॉफ्ट लगे। अब सॉफ्ट से मेरा मतलब है जब मैं टाइप कर रहा था तो भाई बहुत ही मुश्किल से मेरे को वाइब्रेशन फील हो रहा था, समझ में नहीं आ रहा था वाइब्रेट हो भी रहा है कि नहीं। होपफुली ये नेक्स्ट सॉफ्टवेयर अपडेट में फिक्स हो जाएगा। Realme if you are watching this please take a note.
अब भाई सारी टेस्टिंग आपने Realme 11x की देख ली है, प्राइस भी इसका लाइव हो चुका है, मैं आपको नीचे कमेंट्स में बता दूंगा। और प्राइस के हिसाब से आपको 11x कैसा लगा मुझे ज़रूर नीचे कमेंट्स में बताना, और मैं आप लोगों को मिलता हूँ नीचे कमेंट सेक्शन में ही।